पाटड़े पे बैठ के वो नहाना ना रहा, घूंघट के मां वीर का शर्माना ना रहा। कितनी सुथरी बनाई तू बनाई राम ने, इतनी सुथरी बनाई तू बनाई राम ने, मेरी खातिर सजाई तू सजाई राम ने, कितनी सुथरी बना।
भाई साहब इसमें एक लाइन और थी कि मेरी बहू पड़ी से जापे में, तो उस टाइम पे मतलब भाभी प्रेग्नेंट थी।
हाँ, लड़की और रखी थी छोटी मेरी, और ये सच्ची बात थी, ये कोई झूठी बात नहीं थी जी। कितनी सुथरी बनाई तू बनाई राम ने, कितनी सुथरी बनाई तू बनाई राम ने। बस बचपन से ही मतलब शौक था, शौक के कारण आए हैं। घर वाले बड़ा नफरत भी करते थे, मेरे पिताजी बड़ा गुस्सा होते थे, पर वह कहें जिद किसी चीज़ की, तो एक जिद थी कि मैंने कुछ करना है। मेरे गुरुजी हैं रणबीर बड़वासनिया जी, क्योंकि बचपन में उनको देख करके मुझे ये शौक लग गया था और उनके आशीर्वाद से ही हम आज जो कुछ भी हैं। जो हमारी संस्कृति है ना, वो हमारी पहचान है। अगर वो संस्कृति हमारी नहीं रही तो हमारी पहचान ही खो जाएगी, फिर कुछ रहा ही नहीं, हमारा वजूद ही खत्म हो जाएगा। एक तो मतलब न्यू कहे है कि भाई मतलब बटे हुआ रहा है, अरे एक नु छोरी का लोग आ रहा है, बात तो एक ही है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the Morcha, मैं हूं आपके साथ अमीर ठंडा। आज हम पहुंचे हैं रोहतक और रोहतक आज हम एक ऐसी शख्सियत से आपको रूबरू कराने वाले हैं जिन्होंने जो हमारी हरियाणवी संस्कृति है उसके लिए बहुत अच्छे अच्छे गाने दिए हैं। हम उनका परिचय एक बार आपसे करवा देते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं Ramkesh Jeewnpuraala जी। भाई साहब स्वागत आपका हमारे चैनल में।
भाई साहब आपका भी बहुत बहुत स्वागत, राम राम सभी
जी धन्यवाद। भाई साहब सबसे पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहता हूँ कि इस लाइन में कैसे आपका आना हुआ? गांव से बिलोंग करते हो, मध्यम फैमिली से बिलोंग करते हो और आप तो बहुत पुराने टाइम के हो, तो पहले तो पेरेंट्स भी अलो नहीं करते थे कि मतलब इस लाइन में जाएं या गाएं बजाएं, तो मतलब इसे थोड़ा चिड़ी मानते थे कि भाई खेती कर, काम कर, या तो या फिर अपने नौकरी कर। तो कैसे इस लाइन में आना हुआ?
बस बचपन से ही मतलब शौक था, शौक के कारण आए हैं। घर वाले बड़ा नफरत भी करते थे, मेरे पिताजी बड़ा गुस्सा होते थे, पर वह कहें जिद किसी चीज़ की, तो एक जिद थी कि मैंने कुछ करना है। शौक बचपन से ही लिखने का था, और बस फिर आ गई।
भाई साहब अगर आपकी पहली जो एल्बम की हम बात करें वो थी हट जा ताऊ पाछे ने नाचण दे मने जी भर ने, तो वो गाना अब भी और पहले तो था ही बच्चे बच्चे की जबान पे, बच्चे के भी बूढ़े के भी, बूढ़े भी सुनते थे, चलने तो भाई बढ़िया गाना है, फैमिली का गाना। तो कैसे आया मतलब वो गाना ध्यान में, उसकी इतनी अच्छी अच्छी लाइनें बनाई, फिर वो चला, फिर हिट भी काफी हुआ।
वो जैसे मैं रागनियाँ लिखता था और फिर मैंने देखा जब ये गाने आने शुरू हुए हमारे हरियाणवी डीजे पे, तो फिर मैंने सोचा कि मैं भी ऐसा लिख सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
और डीजे पर जो सारी हण बजता रहे, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब डीजे बजता बारात में कहीं भी, तो हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं और खास करता वो वो हटाया करे रहे बहुत हो गया है भाई चलो ये वो, तो वो लाइन वहाँ से निकले के हट जाता वो पाछे ने नाचने दे जी और ये गीत बनया और बड़ा इसका बहुत ज़्यादा लोगों ने प्यार दिया इसका।
हम्म। हाँ। हाँ।
हाँ
भाई साहब इसमें एक लाइन और थी कि मेरी बहू पड़ी से जापे में, तो उस टाइम पे मतलब भाभी प्रेग्नेंट थी।
हाँ, लड़की और रखी थी छोटी मेरी, और ये सच्ची बात थी, ये कोई झूठी बात नहीं थी जी।
हम्म। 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 तो भाई साहब उस गाने से शुरुआत होगी आपकी इस एल्बम से, हट जाता वो पाछन है। लेकिन जो इंडस्ट्री होती है ना, कोई भी लगा लो, मेरा प्रोफेशन है तो मेरा भी कोई गुरु है, आपका प्रोफेशन आपका भी कोई गुरु है, तो आपका इस लाइन का आप किसे अपना गुरु मानते हैं?
मेरे गुरुजी हैं रणबीर बड़वासनिया जी, क्योंकि बचपन में उनको देख करके मुझे ये शौक लग गया था और उनके आशीर्वाद से ही हम आज जो कुछ भी हैं।
जी।
और उसके बाद में सतीश सहगल जी हमारे, उन्होंने भी मेरा बड़ा बहुत ज़्यादा आशीर्वाद दिया, बड़ा सहयोग रहा है।
जी।
और दादा जगन्नाथ जी, उनके भी सत्संग में मुझे रहने का मौका मिला। लेकिन ये सब मेरे गुरुजी रणबीर बड़वासनिया के आशीर्वाद के कारण हो पाया और सबका बहुत प्यार मिला मुझे।
हम्म। जी। भाई साहब कोरोना काल है, सभी घरों में हैं, अगर हम बिजनेस की बात करें वो भी ठप हैं, बच्चों की पढ़ाई की बात करें कॉलेज बंद हैं, स्कूल बंद हैं, अकेडमीज बंद हैं, ऑनलाइन क्लासेज ही चलती है आजकल तो बच्चों की। तो जो आपका ये गाना है हटता जाओ पाछन है, तो इसकी आप दो लाइन हमारे दर्शकों को सुना दीजिए ताकि जो पुरानी यादें हैं वो ताज़ा हो जाए।
हट जाता ऊ पाछे ने नाचण दे जी भर के ने, ओ हट जाता ऊ पाछे ने नाचण दे जी भर के ने।
बहुत खूब भाई साहब। भाई साहब थोड़ी सी बात करते हैं हरियाणवी संस्कृति के ऊपर। आपने बहुत से गाने दिए हैं हरियाणवी संस्कृति के ऊपर। आपका एक गाना आया था, पहले आली हवा रही नहीं पहले आला पानी, होगी खत्म कहानी रे लोगों, होगी खत्म कहानी। तो इसमें जो पुरानी अगर हम बात करें ना हमारी संस्कृति की, पूरे भारत की संस्कृति की लगा लो और चीज़ों की, हमारे haryana की चीज़ों की अगर हम बात करें, पहले पहले जो बनी होती थी, बनी बोलते थे, जिसमें अलग अलग तरह के पेड़े होते थे, जैसे छोटे छोटे बेर के होते थे, शहतूत होते थे।
हाँ हाँ
और पंचायतों की अगर हम बात करें ना, जो पहले पंचायतें होती थी उसमें बड़े बूढ़े हमारे जो फैसला कर देते थे उसको भाई भाई जो पंचायत ने फैसला कर दिया वो फाइनली माना जाता था। लेकिन वो सब चीज़ें धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही हैं। अगर हम हमारी युवा पीढ़ी की बात करें या हमारी आने वाली पीढ़ी की बात करें तो उनको पता नहीं इन चीज़ों के बारे में कि बुनी क्या होती है, शहतूत क्या होता है, उन्होंने तो देखे भी नहीं, मतलब वो सारी चीज़ें।
हाँ
और पंचायतों की अगर हम बात करें ना, जो पहले फैसले होते थे पंचायतें, वो पंचायतें भी नहीं रही अब।
बिल्कुल।
तो कैसे अ, सूझा कि जो पुरानी चीज़ें हैं उसको एक गाने में स- मेरे को सवर, अ, संवारना है और लोगों को प्रेजेंट करना है?
जो हमारी संस्कृति है ना, वो हमारी पहचान है।
जी।
अगर वो संस्कृति हमारी नहीं रही तो हमारी पहचान ही खो जाएगी, फिर कुछ रहा ही नहीं, हमारा वजूद ही खत्म हो जाएगा।
जी।
तो इसलिए ज़रूरी होता है कि हम अपने जो संस्कार हैं और जो संस्कृति है उसको जिंदा रखने के लिए वो आगे से आगे बढ़ानी पड़ती है।
जी।
जिस तरह से अगर मान लो हमने नुए ना बेरा हो हम किसके हैं, तो क्या वजूद रहा हमारा।
हाँ। ठीक बात।
तो इसलिए संस्कृति तो हमारा चूड़ा है।
हम्म।
जिस तरह से पेड़ होता है उसके नीचे एक जड़, मेन जो जड़ हो ना चूड़ा, उस तरह से हमारी संस्कृति हमारा चूड़ा है। अगर वो कट गई ना तो फिर कुछ भी नहीं रहेगा।
हम्म।
तो इसलिए ये गीत ध्यान में आया और इसको लिखा गया और लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा पसंद भी किया।
भाई साहब, मैं थोड़ा सा जो अ, रामकेश भाई साहब हैं इनके बारे में बताने देना चाहता हूँ कि जितने भी गाने आए हैं ना, इनके सभी गानों को आप ना फैमिली के साथ, परिवार के साथ देख सकते हो। भाई साहब, आपका एक गाना आया था, इतनी सुथरी सुथरी तू बनाई राम ने, तो आपने वो भाभी को देख के मतलब ये आया कि मतलब मन में चलो बना देता हूँ, मतलब गाना कैसे?
नहीं, ये गाना हमारे साथी हैं बड़े अच्छे सतपाल देसवाल जी, उनका लिखा हुआ है।
हम्म।
और अनूप जी हैं हमारे नंदी स्टूडियो वाले, उनका म्यूजिक किया हुआ है और मेरे को बड़ा अच्छा लगा ये गीत कि इसको मैं गाता हूँ।
हम्म।
और ये मतलब ना श्रृंगार रस के गीत लिखना कोई माड़ी बात थोड़ी है, बहुत अच्छी है।
बिल्कुल।
श्रृंगार रस अगर जीवन में नहीं है तो कुछ भी नहीं है, लेकिन उसको एक अच्छे तरीके से लिखना, लिखने का एक फर्क है।
जी। हम्म।
एक तो मतलब न्यू कहे है कि भाई मतलब बटे हुआ रहा है, अरे एक नु छोरी का लोग आ रहा है, बात तो एक ही है पर फर्क है उस बात का लिखने में।
हम्म। हम्म। बात एक ही है, फर्क है। हम्म।
तो ये गीत लिखा और बहुत अच्छा, ये जो मतलब है ना इतना पसंद करा लोगों ने, बहुत बढ़िया।
जी। तो इसकी एक दो लाइन, अ, मेरा भी एक फेवरेट गाना है, तो एक दो लाइन आप हमारे जिसको सुना दीजिए।
कितनी सुथरी बनाई तू बनाई राम ने, कितनी सुथरी बनाई तू बनाई राम ने, मेरी खातिर सजाई तू सजाई राम ने, कितनी सुथरी बनाई तू बनाई राम ने।
बहुत खूब। अ, भाई साहब, ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा। अ, आखिरी जो मेरा सवाल ये है आपसे कि आपके जो आने वाले जो गाने हैं, आने वाले प्रोजेक्ट्स हैं, वो एक बार हमारे दर्शकों को बताएं, कौन-कौन से आपके आने वाले गाने हैं?
अभी मेरा एक, एक दो दिन में गीत आने वाला है, हवा बिखण लगी। बहुत अच्छा गीत है। एक हमारे भाई हैं, छोटे भाई संदीप पुनिया, सुमित पुनिया, कनो गांव से, उन्होंने लिखा।
तो पानी तो बिकता था, अभी हवा भी।
हाँ, इसमें ये लाइन भी है कि पानी पानी तो भी क्या करता पर ये हवा बिखण लगी। मैं थोड़ी लाइन सुना देता हूँ उसकी।
बिल्कुल बिल्कुल।
<clears throat> लालच के मां लोगां ने पैसा घना कमाया, और कागज के इस टुकड़े ने के के रंग दिखाया। फिरे भटकती दुनिया या ते जान मरण में आगी, पानी तो बिक्या करता इब हवा बिकण लागी। हाय रे पानी तो बिक्या करता इब हवा बिकण लागी। तो ये गीत है, ये अभी आ रहा है। और एक मेरा गीत आ रहा है किसने के के चाहिए, बहुत बड़ा गीत है और बत्तीस अंतरे हैं उस एक गाने में है और बत्तीस ही कलाकार हैं उसमें, जो हमारे जितने भी अच्छे अच्छे जानकार कलाकार हैं, तो सब में एक एक अंतरा उन्होंने, आवाज़ मेरी ही है, उन्होंने लिपसिंग किया है उनका।
हम्म। हम्म। जी। जी।
बहुत अच्छा गीत है, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। जिस तरह से आपने पहले वाली हवा रही ना उसको प्यार दिया, कितना बदला देश, और भी काफ़ी सारे जितने मेरे गाने हैं सबको प्यार दिया, उसी तरह से ये भी गाना बहुत अच्छा है, इसको भी प्यार देंगे।
हम्म। भाई साहब धन्यवाद, आपने अपना जो कीमती समय में दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और आपका धन्यवाद इसलिए क्योंकि दर्शकों से आप रूबरू करवाते रहते हो, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आज ये थे हमारे साथ Ramkesh Jeewnpuraala जी। हमने इनसे बातचीत की हरियाणवी संस्कृति को लेके भी और जो पहले जो हमारी पुरानी चीज़ें होती थी ना उनके बारे में भी हमने इनसे बातचीत की और थोड़ी सी बात हमने कोरोना काल के बारे में भी इनसे की और जो इनके जो आने वाले जो प्रोजेक्ट्स हैं, आने वाले जो इनके गाने हैं उनको लेके भी हमने इनसे बातचीत की। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी वो हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हम जल्दी मिलवाते हैं आपको किसी और नए कलाकार से। तब तक के लिए दीजिए हमें विदा। जय हिंद, जय भारत, जय haryana.